आज हम बनाएंगे दही वाली आलू की कतलियाँ। आपने आलू की कतली कई तरीके से बनाई होंगी, एक बार दही डाल के मेरी रेसिपी से इसे ट्राई कीजिए, बहुत मज़ेदार बनती है। जब कभी घर पर कोई सब्ज़ी अवेलेबल ना हो तो ये आलू की कतली आप ज़रूर ट्राई कीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने क्या किया है, आलूओं को इस तरह से मोटा-मोटा मैंने स्लाइस कर लिया है। यहाँ पे हमको ध्यान ये रखना है कि आलू थोड़े ऐसे थिक कट करने हैं, पतले-पतले नहीं करने हैं। अब हम इसको पानी में भिगो के रख देंगे। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे क्या किया है, तीन से चार हरी मिर्च ली है, दस पंद्रह लहसुन की कलियाँ ली है, दो इंच अदरक लिया है। अब मैं इसे एक हमाम दस्ते में इस तरह से कोर्स मोटा-मोटा ऐसा कूट लूँगी। इसको हमने मिक्सर ग्राइंडर में नहीं कूटना है, ऐसे हाथों से ही इस तरह से मोटा-मोटा कूट के अपने साइड में रख देना है। नेक्स्ट हम कढ़ाई में तेल लेंगे। यहाँ पे मैंने थ्री टेबल स्पून ऑयल लिया है, फ्लेम को फुल किया है और जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो मैं ये आलू पानी में से निकाल कर इसमें डाल दूँगी। फ्लेम को फुल रखना है और आलूओं को तब तक तलना है जब तक कि ये आपके थोड़ा सा इस पर गोल्डन लुक ना आ जाए। तो इन बिटवीन मैंने इसे तीन से चार बार हिलाया है और गोल्डन होने तक मैंने इसे तल लिया है। जब आलू आपके गोल्डन हो जाएं तो आपने इससे ऑयल में से ड्रेन करके एक प्लेट में निकाल के साइड में रख देना है। सेम ऑयल में यहाँ पर मैंने क्या किया है, ज़ीरा डाला है वन टीस्पून और जो मैंने हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का मोटा-मोटा सा एक दरदरा सा पेस्ट बनाया था कूट कर, वो ऐड किया है। फ्लेम अभी भी फुल है और इसको बस थोड़ी देर ही मैंने भुना है और इसमें मैंने ऐड किया है एक बड़ा सा अनियन बारीक चॉप करके ऐड किया है। अब जैसे ही आपके अनियंस लाइट पिंक होने लगे तो यहाँ पर फ्लेम को मैंने मीडियम कर दिया है और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक टमाटो बारीक चॉप करके बड़ा वाला मैंने इसमें ऐड किया है। टमाटर को दो से तीन मिनट भुनने के बाद यहाँ पे मैंने इसमें डाला है one teaspoon red chilli powder, हल्दी और नमक। इसे भी मैंने मीडियम फ्लेम पर इस तरह से मिला लिया है। अब मैं क्या करूँगी, इसमें डालूंगी पोटैटोज़। जो तले हुए हमारे पास पोटैटो थे हम वही इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। दो से तीन मिनट आपने इसे अच्छी तरह से भून लेना है। अब मैंने इसमें हंड्रेड ग्राम्स दही डाला है। दही को मैंने पहले बीट कर लिया था, नहीं तो ये फट जाता है। फ्लेम को यहाँ पे स्लो कर दिया है और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है ताकि अब ये जो आलू मैंने इसमें डाले हैं ये गल जाए। इसको मिलाकर फ्लेम को स्लो करके मैंने इसे ढाँप कर रख दिया है। अब देखिए यहाँ पे मैंने लिया है आखा धनिया वन टेबल स्पून और हाफ टेबल स्पून मैंने लिया है ज़ीरा। इसको मैंने थोड़ा सा भून लिया था, अब मैं इसको मोटा-मोटा कूट के साइड में रख दूंगी। तब तक यहाँ पर मेरे आलू गल गए हैं और ये आलू गलने के बाद जो हमने धनिया और ज़ीरे का जो मोटा-मोटा सा पाउडर बनाया था वो हम इसमें ऐड करेंगे। इसके बाद मैंने कसूरी मेथी को भी थोड़ा सा रोस्ट करके इसमें मैंने ऐड कर दिया है।
ताज़ा हरा धनिया भी मैंने बारीक चॉप करके ऐड किया है और इसको अच्छी तरह से मैंने मिक्स कर लिया है। फ्लेम यहाँ पर स्लो है। दो मिनट के लिए आपने इसे दम दे देना है ढक कर और तैयार है आपकी aloo ki katlian. तो चलिए इसे सर्व करते हैं। आप चाहे तो इसे गर्मा गर्म लच्छा पराठा के साथ खा सकते हैं, पतली पतली गेहूं की रोटियों के साथ खा सकते हैं, या फिर आप एक काम कीजिए, पतला सा फीका दाल चावल बनाइए, पतली दाल और चावल बनाइए और उसके साथ ये aloo ki katlian खा लीजिए। बहुत टेस्टी और बिल्कुल डिफरेंट इसका फ्लेवर है। खासकर वो जो आखा धनिया और ज़ीरा जो हमने ऐड किया था लास्ट में, उसका एक बहुत ही अलग फ्लेवर आता है और साथ ही में जो दही रहता है वो थोड़ी सी खटास देता है। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।